हेई गाइस वेलकम बैक टो नहीं वीडियो आफ वीके तो यार इस वीडियो में मैं आपके साथ Samsung Galaxy S10 के बारे में बात कर रहा हूँ February 20 तारिक को San Francisco में Samsung Galaxy S10 का launch event है और इस साल Samsung एक नहीं दो नहीं बलकि तीन तीन नहीं नहीं phones लाँच करने वाला है और आज मैं इस वीडियो में आपके साथ Samsung consequences phones नुकलने वाला है उसका price क्या होने वाला है उसका features क्या होने वाला है उसका पूरा कुंडली आपके सामने open करके रख दूँगा और इस वीडियो का आप देखते रहे हैं अगर आप मेरे चैनल पे नया है तो प्लीज सब्सक्रेब कर दीजिए और ये हमारा तीसरा हिंदी वीडियो है हम पहले तो हिंदी वीडियो से बना चुके है और उन दोनों वीडियो का लिंक्स में डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ जाकर देख लीजिए और बिना टेम वीडियो को आरम करते है तो यार पहले ये कंफर्म हो चुका है कि सामसंग का गैलक्सी का लाँच इवेंट विब्रवरी 20 तारीक को है और सान फ्रांसिसको में ये इवेंट चलने वाला है 20 तारीक को पहले हम नाम्स को डिकोड कर लेते हैं सामसंग गलक्सी S10e जो है वो एंट्री लेफल वेरियंट है या तो एसेंचिल है या तो विवरिवन के लिए है इसका मतलब यह है कि सामसंग गैलक्सी S10e जो है वो सबसे चीपेस्ट विजियंट होगा और उसके बाद जो आता है वो है Samsung Galaxy S10 Samsung Galaxy S10 वो है flagship का variant और Samsung Galaxy S10 के बाद तीसरा variant है Samsung Galaxy S10 Plus वो है Big Daddy वो सबसे costliest version होगा और यह है तीन phones का नाम के बारे में और अभी हम बात करते हैं तीन phones का screen size के बारे में Samsung Galaxy S10E का screen size होगा 5.8 inches Super AMOLED display 2K resolution के साथ S10 का size होगा 6.1 inches 2K display Super AMOLED display के साथ और S10 Plus का जो display size है वो होगा 6.4 inches 2K resolution display और यह भी Super AMOLED display ही होगा और तीनो phones के front covering में Corning Gorilla Glass 6 देखने को मिलेगा और तीनो phones में आपको front glass में एक छेद देखने को मिलेगा और यह छेद क्या करता है इसको हम बोलते है punch hole display और Samsung इसको बोलता है infinity o display infinity o display में क्या रहेगा एक camera रहेगा और उस camera में क्या होगा वो एक front facing camera होगा Samsung Galaxy S10E में front facing camera single होगा Samsung Galaxy S10 में front facing camera single होगा और Samsung Galaxy S10 Plus में front facing camera double होगा तो इसका मतलब यह हमको पता चल गया कि screen होगा 5.8, 6.1 और 6.4 inches भी हम बात करते चाहिनाओ के होगा तो इसका मतलब यह है कि S10 Plus में हमें 5-5 camera देखने को मिलेंगे अभी camera's क्या-क्या होंगे उसके बारे में बात करते हैं S10e में front में normal camera होगा और rare में एक single RGB sensor होगा और second one होगा telephoto lens या तो wide angle lens S10 का rear facing camera में एक normal lens होगा वो RGB lens, second वाला एक telephoto lens होगा और third वाला एक ultra wide angle lens होगा S10 Plus के बारे में अगर बात करेंगे तो front में दो camera होगे पहला camera होगा एक normal lens और दूसरा camera होगा एक ultra wide angle lens S10 Plus में rare camera में एक normal lens होगा एक telephoto lens होगा और तीसरा lens जो है वो ultra wide angle lens या तो हमें time of flight देखने को मिलेगा time of flight और TOF lens जो कहते हैं time of flight lens जो है वो 3D images हमें निकालने में काम आता है और हमें ये भी सुनने को मिला है कि तीनो phones के cameras में एक bright night feature भी मिलेगा bright night feature ये होगा कि हम pixel 3 में night set का feature हमें देख चुके थे जो night conditions में कमाल कमाल का photo निकाल के हमें देता है वेसे ही हम Samsung Galaxy S10, S10E और S10 Plus में bright night करके feature देखने को मिलेगा ये हला कि एक night mode जैसा है अभी हम बात करते हैं fingerprint scanner के बारे में Samsung Galaxy S10E जो cheapest variant है उसमें जो fingerprint है वो normal वाला fingerprint है लेकिन इस normal वाला fingerprint हमें तीचे या आगे देखने को नहीं मिलेगा Samsung Galaxy S10E में हमें fingerprint scanner sides में देखने को मिलेगा जहां power button रहता है ये से fingerprint scanner जो side में रहता है वो हमें next bit robin में और Xperia के कई phones में देखने को मिले थे Samsung Galaxy S10E और S10 Plus में जो fingerprint scanner है वो in-display fingerprint scanner होगा in-display fingerprint scanner मतलब screen के ऊपर ही fingerprint scanner मिलेगा और इस बार जो fingerprint scanner Samsung integrate कर रहा है न वो fingerprint scanner कोई normal fingerprint scanner नहीं है और ये fingerprint scanner next generation ultrasonic in-display fingerprint scanner होगा ये fingerprint scanner fast भी रहेगा और security भी भढ़ जाएगा अभी हम बात करते है color options के बारे में हमें normal color options जो है Samsung Galaxy S10E, S10 Plus, S10 में हमें देखने को मिलेगा वो color options है black है और एक green है और एक white है S10E जो है वो सबसे cheapest variant है वो iPhone XR से directly compete कर रहा है Samsung Galaxy S10E का variant में हमें कई सारे color color options देखने को मिलेंगे जैसे कि yellow हो, green हो, blue हो, white हो, black हो कई सारे color color options हमें देखने को मिलेगा S10E में अभी हम बात करते है एक special edition का वो है Samsung Galaxy S10 Plus का ceramic variant ceramic variant सबसे costliest variant होगा जिसमें पूरा body ceramic या तो tiles की materials तो होता है ना उससे cover होता है अभी हम बात करते है sound के बारे में 3 फोंस में 3.5 mm headphone jack मिलेगा और 3 फोंस में हमें stereo speakers भी देखने को मिलेगे तो एक बहुत अच्छी बात है Samsung अभी भी 3.5 mm headphone jack रख रहा है अभी हम बात करते है charging के बारे में 3 फोंस में wireless charging देखने को मिलेंगे फोंस में इसको बोलते हैं आपके फोंस से कोई और wireless charging support होने वाले device को आप चार्ज कर सकते है इसको हम बोलते है reverse wireless charging reverse wireless charging 9V तक support होता है इसका मतलब यह है कि fast reverse wireless charging भी होगा इन फोंस में अभी हम बात करते हैं SOC के बारे में इन तीनो फोंस में SOC जो रहेगा वो है Qualcomm Snapdragon 855 SOC वो इस साल का flagship SOC है वो सिर्फ US और China में देखने को मिलेगा और Exynos 9820 है वो बाकी देशों में जैसे के इंडिया, कोरिया और बाकी देशों में हमें Exynos का 9820 देखने को मिलेगा वो भी 855 की तरह है powerful chipset है और इन तीनो फोंस Android 9 Pie के उपर बेश्ट रहेगा और इन तीनो फोंस में Samsung का खुद का One UI हमें देखने को मिलेगा अभी हम बात करते है RAM Storage और Pricing के बारे में S10E जो है वो 6GB 128GB में आएगा और उसका प्रैस रहेगा तकरीमन 65,000 के आसपास और S10 वो 6GB 128GB में आएगा और 8GB 512GB में आएगा 6GB 128GB का प्रैस वो रहेगा 75,000 के आसपास और 8GB 512GB का प्रैस रहेगा 85,000 के आसपास अभी हम बात करते है S10 Plus के बारे में S10 Plus में तीन तीन हमें Storage option देखने को मिलेगा वो है 6GB 128GB जिसका प्रैस रहेगा 90,000 के आसपास और 8GB 512GB उसका प्रैस रहेगा 1,10,000 के आसपास और S10 Plus में हमें Special Edition भी देखने को मिलेगा वो Ceramic Edition है और उसका RAM है 12GB और उसका Storage है 1TB और उसका प्रैस होगा तकरीमन 1,25,000 रुपाई यह सब हो गया हमें RAM Storage और प्रैसिंग के उपर अभी हम लोगों को शायद 2 दोनस चीज़र भी देखने को मिल सकता है वो है Samsung Galaxy S10 का 5G Phone और Samsung Galaxy X या तो एक Folding Phone भी हमें देखने को मिल सकता है अभी हम 20 तरीक तक वेट करेंगे Samsung Galaxy S10 लाउंच इमिंट का और आप 20 तरीक को वेट कीजिए हम सारे कमरेज लेकर आ जाएंगे अगर आप अभी तक हमारे वीडियो देख रहे तो यार बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को लाइक कर दीजिए चैनल को सब्सक्रेब कर दीजिए क्योंकि हम ऐसे ही कमाल का वीडियो लेकर आते रहते हैं तो तैंक्यो फॉर वाचिंग गाइस